सूचना जो अभी आप सुनेंगे वो अफसरों के केवल संक्षिप्ट परिचा के लिए दी गई हैं जो इस्वियापार के माध्यम से उपलब्ध हैं। आपको उस व्यक्ति से मिलने वो अधित जानकारी मांगने के लिए प्रोच सहर किया जाता है जिसने आपको ये सामगरी उधार दी है। इस कारिक्रम के रिकार्डिंग सिधी सेमिनार से हुई है। इसलिए ध्वानी की एक समान स्पष्टता की गारंटी नहीं वी जा सकती। अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइट इंगल ने 1956 में लेखा था और रिकार्ड किया था। दरसल ये संदेश उस सवाल का जवाब है जिसे वे अपनी नौ वर्ष की उम्र से ही लगातार ढूंटते रहे थे। अर्ल नाइट इंगल का जन्म आर्थिक मंदी के दौर में हुआ था। चुंकि वे बहुत ही ज़ादा गरीब थे इसलिए बचपन में बस एक ही सवाल अर्ल के मन में घुमरता रहता कि क्यों कुछ लोगों का जन्म सिर्फ एशो आराम भोगने के लिए होता है जबकि अन्ने लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदेगी भर बस जीवित र जवाब छिपा हो कई साल गुजर गए और जब अर्ल 35 वर्ष का था तो उसने ये संदेश लिखा और इससे रिकॉर्ड करवाया एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थिती में सेल्समेनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालुम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादु भरा असर हुआ है कि वे अपने परिवार और अपने दोस्तों के लिए उस रिकॉर्डिंग की कॉपी चाहते हैं। इस भारी फर्माईश को पूरी करने के लिए अर्ल ने कोलंबिया रिकॉर्ड से बाद की और अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई। इस पौद थे जिस पर व्यक्तिकत विकास का एक व्यापक उद्योग पनपा और इस्थापित हुआ। दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्रियोग्राम बन गया जिसे देश विदेश में सुना जाने लगा। मैं डायना नाइटेंगिल हूँ। 1989 में अपने पती के मृत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अरल के धेरू संदेश नए से नए प्रभावशाली परिकों से कोने कोने तक पहुँचाए जाए। आज व्यक्तिकत विकास उद्योग काफी विस्त्रित हो चुका है लेकिन आज भी दुनिया भर के लोग सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं जिसने उनके जीवन को सबसी ज्यादा प्रभावित किया है। अर्ल ने अपने जीवन काल के पिछले 32 वर्षों में सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया। इन परिवर्तनों के कारण और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे। जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गौर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही, उतना ही किमती और उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कभी उस समय था। तो अब मैं आप सब को आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सरवाथिक आश्चर जनक रहसे का आनन्द उठाएं। आदमी के साथ सबसे गलत बात क्या है। बहान डॉक्टर एक पल मौन रहे और फिर उन्होंने कहा कि सिर्फ ये के आदमी सोचता नहीं है। और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ। आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं। ये वो दौर है जिसके लिए आदमी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था। लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इसे प्रदत मान लिया है। यूँ ही उपहार में मिला हुआ। लेकिन इसके पीछे छेपे संगहर्ष और महनत को हम भूल गए हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है। चलिए हम ऐसे सौ लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उमर में अपने कैरियर की शुरुआत की। क्या आपको अनुमान है कि 65 वर्ष की उमर तक पहुंचते पहुंचते इनके साथ क्या होगा। 25 की उमर में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामियाब होंगे। यदि आप इन में से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामियाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर। और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जग्यासा है। आँखों में एक खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पस्ट दृड़ता है और जीवन उसके सामने एक खुबसूरत एक रोचक अभियान की तरह होगा। लेकिन 65 वर्ष की उम्र आते आते जानते हैं क्या होगा। 65 वर्ष की उम्र तक उनमें से एक अमीर बन गया होगा। चार आर्थिक रूप से आत्म निर्भर हो चुके होंगे, इस उम्र में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे। अब ज़रा एक पल सोचिए, सौ लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस्तर तक पहुँच सके। इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ? जो 25 वर्ष की उम्र में उनके भीतर थी? वे सपने, वे उम्मीदें, वे योजनाएं क्या हुई? सफलता का अर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट निर्धारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना। अगर एक आदमी पहले से निर्धारित लक्ष की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो वही आदमी सफल है। यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्ष को समस्ते हुए उस दशा में आगे बढ़ना है महान मनोवज्यानिक रोलो में ने एक अदभूत किताब लिखी है मनुश्र की स्वेम की खोच इस पुस्तक में उने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विप्रीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनुरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनुरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड के अनुरूप चलने की मनस्त थे अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगएर कि क्यों लगबग सात वर्ष की उम्र से हम पढ़ और निश्चन्द कैसे हुआ जाए क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से हैं 20 में से 19 लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सबेरे उटकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर व मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वो उरत अपने जीवन में सफल है जो ईक पतनी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जब्मदारी अच्छी तरह आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्षिन नरधारित किया था। स्थापित करना है लगभग 20 सालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निरधारित किया जा सके क्या ऐसी कोई कुझी है मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जा मैं आपको बताऊं ऐसी कुझी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगो को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जिस चीज को भी छू देता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदनी जो अपने जीवन में काम्या अब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रत्नशील रहा, जबकि असफल व्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा। ऐसा सिर्फ लक्षियों की वज़े से ही हुआ हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्ति सभल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही बाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ। जहाज के कैप्टिन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा। इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियानमे से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत प्रतिशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसर जह जहाज के बारे में सोचिए, फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टन नहीं है और नहीं कोई चालक सरस्ये, इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है, बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है, मैं सोचता हूँ कि आप भी मुझ कि इसके सामने ना तो कोई लक्षे है और नहीं इसके साथ कोई मार्ग दर्शन बिल्कुल यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उधारन दीजिए आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के व्यवसाय से बढ़कर काम्याबी की उम्मीद किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्षेस पच्ट हों और हम अपने काम में होशियार हों तो सेलिंग प्रफेशन याने बिक्री का व्यवसाय दुनिया का सबसे ज्यादा आमदनी वाला पेशा है आज हर कमपनी को होशियार से होशियार सेल्समैन के जरूरत है और वे उसे बढ़ लोगों को नुक्सान उठाने से रोकने में है आज अर्थ विवस्था के तुलना एक काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गति से आगे बढ़ता है जिससे उसकी सबसे धीमी गतिवारी टुकडी भी साथ साथ चल सके ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थ विव रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथा कथद सुरक्षा हमें उपलब्द भी है लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्ष हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते हैं चलिए अब हम दुनिया के सबसे आश्चर रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुराना चाहता हूँ उस पर वापस चरें जीवन में इस पश्चर लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं और लक्ष विहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताता हूँ जिने आप अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिन्ताओं समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घिरे हुए थी शंकाएं और भय अतीत की चीज़ें हो हूँ हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बार फिर गोराने वीजिए हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे टिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे शिक्षक हों दार्शनिक हों या पैगंबर हों उनके विचारों में कई पर वे पूरी तरह सहमत रहे हैं। पर वे पूरे दिन भर सोचता है। और भावनाओं से इस कदर गुथ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेंस ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप निश्चत तोर पर उसे हासल भी कर लेंगे। अगर आप अमीर बनने के इच्छा रखते हैं तो आप नश्चत तोर पर अमीर बन जाएंगे। यदि आप विद्वान बनना चाहते हैं तो विद्वान बनेंगे। इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं तो नश्चत तोर पर भले बन जाएंगे। आपको सिर्फ ये करना है कि वस्त विशेश या लक्ष के लिए वास्तवे के च्छा शक्ते विक्सित करें और उस दौरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो। ऐसा नहो कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीज़ों पर आपका ध्यान बटके। आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है। सफलता के इस आश्चे रिजनक नियम का अधार है केवल चार शब्दों में कहा जाए तो विश्वास करो सफलता पाओ। विलियम सेक्सपिर ने इसे इस तरह कहा है कि हमारी शंकाएं इतनी विश्वास घातनी हैं कि वे हमें कोशिश करने से भी भैभीत कर देती हैं और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे। जौर्ज बरनाट शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोश देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता। इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मन्चाही परिस्थितियों खुद बनाई। ये वास्तविक्ता कितनी सुखत है और जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासिल की है। हम वही बनते हैं जिसके बारे में हम सोचते हैं। इसलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे। आईए, अब ये समझें कि ये सारा कुछ कैसे काम करता है। क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि ये सारा कुछ क्यों और कैसे होता है। कल्पना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है। जमीन बड़ी अच्छी और कि तुल्णा में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं। जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं। बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा। यही वास्त विक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ। यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक विचार बोएंगे तो नाकामी ही हाथ लगेगी। कल्पना कीजिए कि उस किसान के हाथ में दो तरह के बीज हैं एक तो किसी अनाच का और दूसरा किसी जहरीले पौधे का किसान जमीन में दो स्थानों पर दोनों बीजों को बो देता है वो उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है उसे वापस लोटाती है दोनों पौधे उकते हैं एक अन्नका और दूसरा जहरीला बाइविल में कहा भी गया है आप जैसा बोईंगे वैसा ही काटेंगे याद रखिए कि जमीन को इस बात से मतलब नहीं है कि वो अन्न लोटा रही है या जहर अब मानो मस्तिश के जमीन से कहीं ज्यारा भरोसे मंध है कहीं ज्यारा उर्वर और कहीं ज्यारा चमतकारी लेकिन ये जमीन के सध्धानत पर ही काम करता है ये भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं बस जो कुछ बोया जाएगा उसे ही इसे वापस लोटाना है चाहे वो सफलता हो असफलता हो एक निश्चत सपस्ट लक्ष हो या असमंजस के स्थिते गलत फहमी हो भय हो या चिंता हो कुछ भी हो बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही ये हमें वापस लोटाएगा आपको मालूम है कि मानो मस्तिश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कलपना से भी परे सुक सम्रिद्धी भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सभलता और सुक सम्रिद्धी हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तिश्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तिश्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है नेशल्क मुफ्त और जो चीजें हमें मुफ्त मिलती हैं उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसे से आती हैं जबकि हकीकत में इसकी विपरीत बात ही सही होती है आज जो भी चीजें हमारे जीवन में वास्ताव में महत्वपून हैं वे हमें निशल्क उपलग्ध हैं, हमारा मस्तश्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारी सपने, हमारी आकांग्शाएं, हमारी बुद्ध, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम, यहां तक की प्रकृति का उपहार, हवा, धूप और पानी भी, यह सभी प्रकृति की ओर से निशुलक मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती। और दूसरी बात ये कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है। यूही अंचोई रह जाती है। अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है। अपना लक्षे अपने मस्तश के रूपी जमीन में बो दीजिए। ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्तोपूर फैसला है। आप एक बेहत कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं। कंपनी के क दिशा में आगे बढ़ें, कारिशील रहें। और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा, कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो। आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है, जैसा सर आईजेक न्यूटन का गुरुत्व कर्शन का नियम है, कि यदि आप किसी अमारत की छट से चलांग लगा दें, तो आप नीचे ही आएंगे, उपर नहीं जा सकते। प्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं, हमेशा कांग करते हैं, आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्षे के बारे में सोचिए, हमेशा जा या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का योग कहा जाए तो गलत नहीं होगा। आग जब चिकितसा विज्ञान ने स्वास्त और लंबी उम्र पानी की दिशा में इतनी कामयाबी हासिल कर ली है, लेकर इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाउग रस्त हो और खुद को असमाइक मौत की तरफ धकेल रहे हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा, जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी हैं। जहां जिस स्थति में भी है वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है। हम में से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है। क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारितो का आपका मन मस्तश्क ही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है। जीवन निर्धारितो का मस्तश्क रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है। क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे। ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंद्रन आपके हाथों में हैं। भी धकेल सकता है। सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशी किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है। यही है दुनिया का सबसे आश्यर जनक रहसे। अब सवाल ये है कि मैं इसे आश्यर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं। वास्तों में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये लोगों के लिए आश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अक्कंत मूलेवान है यदि हम इसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें ये ने सिर्फ हमारे लिए बलके हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्पून है जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनेक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आए हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमान्चक अभियान की तरह बिताना है श्रिस्टि के रचाईता ने कहीं पहुंचने के लिए कोई सीड़ी नहीं बनाई है लेकिन उस महान्चक शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अवतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ यह परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो यह आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह बदल देगी सत्रवी शतादी में वापस लोटें जब महान वैग्यानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सक्चाई से लागू होते हैं जितनी की सुरश्टी की अन्यवस्तूओं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्यम और अध्यन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाय में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या सुईकरित करानी की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेकना होगा और ये सोच कर काम को अधिक्तम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कलपना से भी बढ़कर अवसर मौचूद है अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरवा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और स्पष्ट लक्षे दिर्धारित करने के लिए भी अपने मस्तिश को लक्ष के बारे में सभी संभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कल्पना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्ष प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थ पे आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्ष की ओर ले जाने वाला मार्ग सपस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के खेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चोथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रत्रशत नश्चित रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंतसम भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपूर्ण बिंदूओं को दोहरा लें जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तोर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कल्पना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्ष पर एकाग रिचित हो और चौती बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतिशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक व्यर्थ है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं 30 दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में ये सपष्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलके मुम्किन हैं कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सब से ज़्यादा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपिया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमाण में रुपिया कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता क्या भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं आप अपने कार्ट पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्यत कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और स्पष्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आसपास फैली प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आईए इस दोरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़ए है कि सिर्फ पांच प्रत्रशक लोग ही कामयाब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रशक वाले वर्ग में अपनी जगए बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षण अवरी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षण आप किसी लक्षी की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षण आप एक सफल ग्रती बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षण ऐसे सफल लोगों की शेणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक सो में से हीर्ष के पांच लोगों में आके लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मतल जाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको शिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशने पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा खोजो और तुम उसे पालोगे दस तक दो तुम्हारे लिए द्वार खुले का क्योंकि हर वो व्यक्ति जो जिग्यासा रखता है उत्तर पाता है जो ढूरता है उसे प्राप्त होता है और जो दस तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरशल ये सिधान्त इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलजकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बसाथ के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पच्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्ष अपने सामने रखें उसके बाद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुद आश्चर होका प्रसिद संपादिका और लेखिका डरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढून दिकाला अपनी पुस्तत वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरहे काम करो बानो असफल होना संबभ है दरोथी ने अपनी परीक्षन अवधी पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्चेर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षन करें लेकिन तब तक परीक्षन शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर ले आप पाएंगे कि द्रड लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षों के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विशारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असमभब नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अपना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परीक्षन अवदी के 30 दनों के दौरान आपकी प्रेरना अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिलकुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तोड़ देता है याद रखें कि आपको अपना लक्षे अपने सामने बिलकुल सपच्ट रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसंद नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन न करें और मार्क से हटा दें हो सकता है कि परीक्षन को कठें जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूँ देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अद्गचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यबी सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद रिचित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अकसर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकार्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विक्सित करने के लिए आपको क्या करना है नियम तंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुने आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वेस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं यह वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई ग्यमत चुकाये मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीट सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाएं उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सचा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता प्रात कर लें अनिता उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ गया और कहने लगा कि पहले मुझे आज दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवय्या होका उनकी संख्या करोडो अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आख मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्यम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है सम्रिद्धी भी परस्पर विनिमय के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो सम्रिधि के लिए परिश्यम और योगदान करता है वो स्वेम को सम्रिध बनाता है कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मिले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बलकि किसी और जगह से मिले क्योंकि ऐसा नियम है प्रतिक्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परीक्षन अवरी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्द कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक संब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को संब्रद धिन्ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारबान व्यक्ति अपना भाग्य स्वेम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यही वो मूल्य है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा यदि आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वेम को सम्रिद कर लेंगे तो यह आपकी भूल है इससे आप स्वेम को ही दरकिनार कर लेंगे यह बिलकुल सांस लेने और छोड़ने की तरह जैसा सच है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि ये असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सकने सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चत लक्ष नरधारित करें दूसरा अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बश्पन के दिनों तक पीछे लोड़ कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरनन लिखकर जिसे आप आदर्श रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विश्वाइ में अपनी धारणा को बदलें आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिने करें मानव सब्विता के ग्यात इतिहास की शुरुआत से ही विश्वाइश की लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की खीमत चुकाएं ये काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना कि एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीना तीज दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन चीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुक्सम्रद्ध की ऐसी वर्षा होगी जिसके पारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त, आनंद पून और सफल जीवन गतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए, खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जबकि पानी के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है हमारी सला है कि आप किसी भी बिजनस ऑपरचिनिटी के मैटेरियल्स, शर्टों, फीस और डिस्क्लेमर्स का अध्यान करें जो आपको प्रस्तुत की जाए ये नेट्वर्किंग बिजनस ऑपरचिनिटी एंटेपेरियल्स का एक कॉपीराइट का रिक्रम है अनधिकरत पुनह उत्पादन निशेद क्रय एच्चिक है ये रिकारडिंग अंतराश्ट्रे कॉपीराइट द्वारासं रक्षत है अना दिक्रत पुनह उत्पादन पूरा या भाग में किसी भी रूप में या किसी भी साधन से इलेक्टरॉनिकली या मेकानिकली ट्रांस्मीटेड जिसमें फोटो कॉपी, डिकार्डिंग, डॉप्लिकेशन या कोई भी सूचना या पुनह प्राप्ति की प्रणाली शामिल है प्रकाशक मिरमाता की अनुवती के बिना लागू कानूनों का उलंगन है और अप्राधिक कानूनी कारवाही की अधीन है